ये मेरे Adenium के मदर प्लांट्स हैं और आप इस पे देख सकते हैं सीड पॉट्स लगे हुए हैं। इन्हीं सीड पॉट्स को मैं हार्वेस्ट करूंगा और इनसे जो सीड्स मैं कलेक्ट करके
फिर इनके सीड्स को मैं अच्छी तरह से हार्वेस्ट करके दोस्तों इन्हें धूप में सुखाऊंगा और मैं इसे एंटी फंगल पाउडर जो कि मेरे पास है फंजीसाइड, मैं उसे इनमें ट्रीटमेंट करने के लिए रख दूंगा। सो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel the garden valley पर। दोस्तों आज की वीडियो में खास हम बात करेंगे Adenium प्लांट्स की सीडलिंग कैसे घर पर तैयार करें।
देखिए, जब इसके सीड पॉट्स मैच्योर हो जाते हैं तो इस तरह से ये खुलने लग जाते हैं और अभी हमें इन्हें बचाना है। इसे हार्वेस्ट करने से पहले मैं इसे धागे से बांध दूंगा ताकि इसके जो सीड्स हैं वो यहाँ से बिल्कुल स्प्रेड ना हो जाए। सब आप देखिए, ये मेरे Adenium के सीड्स हैं जो मैंने खुद के अपने मदर प्लांट से इन्हें हार्वेस्ट किया है और ये आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये रहे देखिए, इनके सीड पॉट्स बिल्कुल खिल चुके हैं और ये बर्स्ट होने वाले ही थे। बस मैंने इनको क्या किया, किसी एक डोरी की सहायता से इन्हें बांध दिया जिससे कि ये बर्स्ट होके पूरे इसके ये सीड्स निकल ना जाए, बिखर ना जाए। तो देखिए, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ निकाल के, देखिए ये किस तरह से बर्स्ट होते हैं। और देखिए, ये आप देख रहे हैं इसके दोनों साइड्स जो हैं ये इस तरीके से ये फैदर्स होते हैं, तो ये उसकी सहायता से ये हवा में ये ब्लो कर जाते हैं। तो मैं क्या करूँगा, इस तरह से इनको ऐसे इनके ये फैदर्स तोड़ करके और इन्हें बस कलेक्ट कर लिया मैंने। ये देखिए, ये इसका सीड है और अब मैं इस तरह से कलेक्ट कर रहा हूँ। तो दोस्तों इस तरह से मैं सारे अपने सीड अपने सीड पॉट से कलेक्ट करके मैं अब आपको आगे नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा कि मैं इन्हें कैसे घर पर प्रोपेगेट करता हूँ, कैसे जर्मिनेट करता हूँ और बहुत सारे मेरे पास Adenium के सीडलिंग्स हो जाएंगे। सो चलिए दोस्तों, वीडियो में बने रहिए। और हाँ दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिए क्योंकि मैं आपको ये पूरा अपडेट के साथ वीडियो दिखाने वाला हूँ कि मैं कैसे मैंने इन्हें हार्वेस्ट किया और कैसे इनकी सीडलिंग्स तैयार करी घर पर। और वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, मेरे घर के खुद के अपने Adenium के सीड्स हार्वेस्ट किए हुए आज मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि मैं उन्हें कैसे सो करता हूँ अपने पास।
सो, ये रहा मेरा Adenium का सीड दोस्तों। और सबसे पहले क्या करेंगे अपन लोग, इसका जो है मेरे पास एंटी फंगल पाउडर है, तो एंटी फंगल पाउडर से पहले इसका ट्रीटमेंट कर देते हैं दोस्तों। किसी भी सीड्स को अगर आ, उसका एक जर्मिनेशन आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट में चाहिए तो आप उसको हमेशा एंटी फंगल पाउडर के साथ ही लगाएं। तो देखिए मैं इसमें लगभग एक gram anti fungal powder mix कर दे रहा हूँ और ये इसको प्रोटेक्शन भी देगा, किसी भी तरीके से फंगस लगने नहीं देगा इसमें। मेरा ये सीड अब रेडी है बिल्कुल एंटी फंगल पाउडर के साथ। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसका जो ग्रोइंग मीडिया है उसके लिए हमें क्या क्या चीज़ें लेनी चाहिए। देखिए दोस्तों, मैंने अपने Adenium की सीड्स को ग्रो करने के लिए जो अपना ग्रोइंग मीडिया रखा है वो बेहद ही हल्का और बेहद ही कंफर्टेबल, जो कि सीड्स के लिए सूटेबल होता है, वो मैंने रखा है। और देखिए ये रिवर सैंड है, बजरी। सो कुछ पार्ट आप रिवर सैंड ले लीजिए। अगर आप बात करूँ मैं पोर्शनिंग की तो लगभग आप सेवेंटी परसेंट आप इसमें लगभग रिवर सैंड लीजिए। आप चाहे तो इसे रिवर सैंड में भी लगा सकते हैं दोस्तों, पर मैंने यहाँ रिवर सैंड के साथ साथ अपना यहाँ पर वर्मी कंपोस्ट रखा है। सेवेंटी परसेंट मेरा रिवर सैंड है, थर्टी परसेंट मेरा वर्मी कंपोस्ट, बिल्कुल फाइन डस्ट वर्मी कंपोस्ट है, बिल्कुल अच्छी तरीके से सड़ा और गला हुआ। और ये है मेरा साफ का फंजीसाइड पाउडर, मैंने इसे लगभग पाँच ग्राम यूज़ किया है। सो मेरे इतने ग्रोइंग मीडिया के लिए लगभग पाँच ग्राम तो लग ही जाता दोस्तों। अब बात करता हूँ दोस्तों कि आप चाहे तो इसे नॉर्मल रिवर सैंड में भी लगा सकते हैं Adenium seeds को, पर मैंने दोस्तों यहाँ पे वर्मी कंपोस्ट इसलिए यूज़ किया है क्योंकि मैं जब इन्हें एक मेरे पास जो सीडलिंग ट्रे है उसमें मैं इन्हें ग्रो करूँगा तो उस सीडलिंग ट्रे में लगभग मेरे सीडलिंग्स जब तैयार हो जाएंगे तो लगभग पाँच महीनों तक वो उसी में रहेंगे। सो उस दौरान इन्हें कुछ पोषक तत्व भी चाहिए होगा दोस्तों। सो इसलिए मैंने सोचा कि वर्मी कंपोस्ट भी ऐड कर दूं, तो जो इनकी बची खुची एनर्जी जो इनको चाहिए, जो इनको न्यूट्रिएंट्स चाहिए, वो उस वर्मी कंपोस्ट इसको पूरा कर देगा दोस्तों। ये है मेरा सीडलिंग ट्रे दोस्तों, लगभग इसमें फिफ्टी होल्स है, पचास होल्स है और बहुत ही सिंपल मेथड है इन्हें ग्रो करने का दोस्तों। आप इस ग्रोइंग मीडिया को बहुत अच्छे से जो है सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लीजिए दोस्तों। इसमें एंटी फंगल पाउडर मिलाने की जो दोस्तों विशेषता है वो खास ये है कि मेरे सीडलिंग्स जो है किसी भी तरह से फंगस के वजह से जो है ख़राब नहीं होंगे। तो एक तो मैंने सीड को भी कोट कर दिया है, ये आप देखें।
ये देखिए सीड्स को भी मैंने कोट कर दिया है और साथ ही साथ मैंने ग्रोइंग मीडिया में भी इस्तेमाल कर दिया है फंगस फंगल पाउडर का। तो ये बहुत अच्छे तरीके से। और अब हम क्या करेंगे, मेरा ये मिक्सचर जो है बिल्कुल से रेडी हो चुका है मिक्स होकर के। अब अपन क्या करेंगे, हम इस सीडलिंग ट्रे में इन सबको फिल कर देंगे ग्रोइंग मीडिया को। और मैं अभी आगे दिखाता हूँ आपको कि मैं इसके बाद इन्हें सो कैसे करूँगा।
सो, दोस्तों देखिए मेरी ये सीडलिंग ट्रे मेरे ग्रोइंग मीडिया से बिल्कुल भर चुकी है और मैंने इनमें जो है एक छोटे छोटे होल्स भी कर लिए हैं। आप यहाँ पे देखें तो मैंने यहाँ पर इनमें होल्स भी कर लिए हैं दोस्तों। सो बस करना क्या है, मेरे पास एक ये एक चिमटी है और इस चिमटी की सहायता से देखिए, चिमटी इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि ये सीड्स ऐसे हैं कि इन्हें पिक कर पाना, इन्हें उंगलियों से लगा पाना बहुत ही थोड़ा सा क्रिटिकल काम है। सो ये देखिए चिमटी से ऐसे पकड़िए और बहुत सिंपल है, बहुत बहुत देखिए यहाँ पर इसको ऐसे आप इसको डिप करके बस कवर अप कर दीजिए। देखिए दोस्तों, ये देखिए मैं जिस तरीके से लगा रहा हूँ आप सभी को भी इस तरीके से लगाना है और बहुत ज़्यादा डीप नहीं आपको लगाना है इसको। जितनी गहराई मैं रख रहा हूँ, मुश्किल से अगर आधे इंच की बात करूँ तो आधे इंच ये जर्मिनेट हो जाएंगे बड़ी आसानी से, क्योंकि इनको थोड़ा सा मॉइस्चर चाहिए होता है दोस्तों। सो मैं अभी क्या करूँगा, लगभग अपनी सारी जो है सीडलिंग ट्रे ऐसे ही फिलअप कर ले रहा हूँ।
तो ये देखिए दोस्तों, मैंने अपने सभी सीड्स को इसमें अपनी सीडलिंग ट्रे में यहाँ पे सो कर दिया है। दोस्तों इनको सो करने का जो सीज़न है वो आप लगभग पंद्रह या बीस फरवरी के बाद से लेकर के सितंबर तक सितंबर तक आप इन्हें सो कर सकते हैं दोस्तों। इसके बाद का जो मौसम है वो जो है सर्दियों का स्टार्ट हो जाता है, फिर ये जर्मिनेट नहीं होते हैं। बट जो अगर इनका बेस्ट जो इनका सोइंग सीज़न है जो सीड्स का, वो लगभग फरवरी से लेकर के जून तक होता है। बहुत ही अच्छा दोस्तों, और फेवरेबल कंडीशन होती है। सो मैंने उन्हें सो कर दिया है। तो वो करना क्या है दोस्तों, अगर आपके पास ऐसा वाटर स्प्रिंकलर हो तो उसकी सहायता से हम इनको जो है वाटरिंग करेंगे, क्योंकि सीड्स बहुत हल्के हैं और ये मैंने इन्हें सैंड में ग्रो किया है तो सीड्स डिस्टर्ब हो सकते हैं। तो आप इन्हें बहुत हैवी वाटरिंग मत कीजिए और बहुत ही थोड़ी नमी बना करके रखिएगा सीड्स में, क्योंकि सीड्स ख़राब होने के चांसेस भी यहाँ पर हो सकते हैं। तो चलिए मैं इनकी वाटरिंग कर देता हूँ। ये देखिए बहुत ही जेंटली आपको इस तरीके से वाटरिंग करनी है दोस्तों। ये देखिए, इसलिए मैं इस पे स्प्रेयर की मदद से इसकी बस इनको मॉइस्चर दे रहा हूँ, क्योंकि सैंड है, सैंड बहुत ही जल्दी मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है। सो आप ऐसे दे दीजिए।
हाँ दोस्तों, अगर आप चाहे तो इस वाटर में नॉर्मल वाटर ना लेकर के बल्कि इस एक लीटर के वाटर में आप लगभग एक ग्राम फंजीसाइड पाउडर का भी घोल मिला करके इनकी वाटरिंग कर सकते हैं। पर दोस्तों मैंने ऑलरेडी जब सीड्स में कोट कर रखा है एंटी फंगल पाउडर का और मैंने अपने ग्रोइंग मीडिया में भी इस्तेमाल किया है, तो मैं बहुत ज़्यादा एंटी फंगल पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना चाह रहा हूँ। पर अगर आप किसी कारणवश चूक गए हैं एंटी फंगल पाउडर मिलाना अपने ग्रोइंग मीडिया में, सो आप जब भी वाटरिंग करें इस पर तो आप इसको बस एंटी फंगल पाउडर के घोल से ही इसकी वाटरिंग करें। और दोस्तों मैं आपको अपडेट दिखाऊंगा कि लगभग बारह दिनों के बाद मेरे जर्मिनेशंस की क्या कंडीशन है। सो वीडियो में बने रहिए। सो दोस्तों ये थी एक कंप्लीट वीडियो जिसमें कि आप सबने देखा है कि मैंने किस तरह से अपने घर के हार्वेस्ट किए हुए सीड्स से बहुत सुंदर सुंदर और बहुत प्यारे प्यारे बहुत सारे Adenium की सीडलिंग्स तैयार कर ली हैं। और अब बहुत जल्द मैं दोस्तों इनकी एक repotting की भी वीडियो क्रिएट करूंगा। तो दोस्तों आप मेरे चैनल पे इसी तरह बने रहिए। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आ गई हो तो वीडियो को लाइक करिए। सो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।